और आपका कोई और चीज से भी सवाल हो, अगर कोई पीछे रह जाता है बेशक आप टाइप कर लें, मैं एट the end भी देख रहा होता हूँ चैट को, तो will take that, ठीक है। अभी चैट देखना पॉसिबल है, सही है, ऑल राइट। अ, अगली चीज पर आ जाते हैं, ठीक है। Next thing that we, we are going to talk about is that, अच्छा ए, एक चीज कहलाती है irrigation, जिसके ऊपर अच्छा खासा अब हमारा लेक्चर बेस्ड होगा, ठीक है। The, the third thing is called, uh, irrigation. Irrigation क्या पढ़ेंगे? Irrigation, ठीक है भाई। अच्छा, अब बाय डेफिनेशन irrigation क्या होता है, सही है ना। Irrigation is the artificial, नकली, आर्टिफिशियल is नकली, artificial supply of water to the land. जमीन को जब आप पानी सप्लाई करते हो आर्टिफिशियली, आर्टिफिशियल का क्या मतलब है, इंसान करेगा, नेचुरली क्या होगा, बारिश आएगी, ठीक है। Artificial supply of water to the land, जब आप जमीन को आर्टिफिशियली पानी सप्लाई करते हो, that is termed as irrigation. उसको क्या कहते हैं, irrigation. इंसान सदियों से irrigation करता हुआ आ रहा है, ठीक है। So this is how you define irrigation. Okay, अगली चीज that you need to understand is, is the significance of irrigation, ठीक है। वाई, अच्छा ये सवाल एग्जामिनर ने इन, इन अल्फाजों में पूछा भी है, क्या, why is irrigation, why is irrigation important? Irrigation भाइयों और बहनों, खवातीन और हजरात, क्यों इंपॉर्टेंट है? Why is irrigation important? इसको इंपॉर्टेंट, इसको भी उसी अंदाज में पढ़ेंगे, डेवलप करेंगे पॉइंट्स को, ठीक है। Number one, first thing first, भाई irrigation के बगैर राइस जैसे क्रॉप्स कैसे ग्रो करेंगे जिनको बहुत ज्यादा पानी चाहिए होता है, ठीक है। तो पहला रीजन क्या लिखोगे, some crops require plenty of water, ठीक है, प्लेंटी ऑफ वाटर। अब इसको डेवलप कैसे करोगे भाई, क्रॉप का नाम दे दो, एग्जाम्पल दे दो, ठीक है। राइस, राइस की जो फील्ड्स होती हैं वो फ्लडेड होनी चाहिए, ठीक है। एग्रीकल्चर में हम आगे ये बात पढ़ेंगे। नंबर टू, irrigation इसलिए भी जरूरी है क्योंकि बहुत सारे ऐसे इलाके होते हैं जहां पर एरिडिटी बहुत ज्यादा होती है, इवेपोरेशन बहुत ज्यादा होता है, बारिश पड़ती है, सूरज चाचू की जो किरणें हैं, सूरज चाचू की जो सनरेज हैं, सनलाइट है, सनरेज की वजह से वो पानी इवेपोरेट हो जाता है। यानी एक जमीन है, उसके ऊपर आपने अल्लाह ताला की तरफ से बारिश हुई, पानी आ गया, लेकिन सूरज की तपिश इतनी है, सूरज की गर्मी इतनी है, सनरेज इतनी है कि वो जो पानी है वो इवेपोरेट हो जाएगा। <clears throat> Crop पानी पिएगा उससे पहले इवेपोरेट हो जाएगा। जिस तरह टॉम एंड जेरी में नहीं दिखाते थे कि टॉम कुछ पीने वाला होता था, वो जेरी गायब हो जाता है, उसमें से पी लेता है फौरन। तो इसी तरह सूरज जो है वो फौरन से ग्रास्प कर लेगा with, uh, before the crop actually uses that water. तो सेकंड रीजन is High rates of evaporation, ठीक है। आप बेशक इसको डेवलप करना चाहें तो आप एग्जाम्पल दे दें, ठीक है, या आप लिखें बहुत सारे ऐसे एरिड एरियाज हैं जहां पर ये, अ, वो है, जैसे फॉर एग्जाम्पल थरपारकर, ठीक है, tail end of Balochistan, etcetera etcetera. इसलिए irrigation जरूरी है। नंबर थ्री बच्चों, irrigation इसलिए भी जरूरी है because आपकी जो बारिश है वो भरोसे के काबिल नहीं है। जिस तरह आपकी जिंदगी में वो भरोसे के काबिल नहीं है, इसी तरीके से बारिश भी हमारी भरोसे के काबिल नहीं है। तो हम इसको कैसे लिखेंगे? अनरिलायबल टाइमिंग्स ऑफ रेनफॉल। जब बारिश चाहिए तब आती नहीं है, जब नहीं चाहिए तो इतनी आती है कि अजाब बन जाता है। अनरिलायबल टाइमिंग्स ऑफ रेनफॉल, ठीक है। चौथा, ये भी रेनफॉल से रिलेटेड है, ठीक है भाई। रेनफॉल अगर आती है तो उसके जो टाइमिंग्स, अ, उसके जो अमाउंट होता है वो इनसफिशिएंट होता है। Insufficient amount of rainfall, insufficient amount of rainfall. आ रही है बात समझ में? ठीक है। तो these are the different things, uh, जो कि आपको, uh, मद्देनजर रखनी है। एक और बता देता हूँ, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल, बारिश हमें दस दिन के लिए चाहिए, क्या बारिश की कोई गारंटी है कि दस दिन आएगी और जिस अमाउंट में चाहिए उसी में आएगी? नहीं, कोई गारंटी एज सच नहीं है। तो आप इसको कैसे लिखोगे? आप इसको ऐसे लिखेंगे, for example less number of rainy days, less number of rainy days. अब चूंकि आप पढ़ रहे हैं तो इससे फायदा उठाएं, एक स्पेशल आपके साथ, ठीक है ना, ए के जी शेयर करते हैं। ए के जी अलीजान का ज्ञान, अलीजान का ज्ञान, ठीक है, अलीजान का ज्ञान याद रख लो भाई। बहुत सारे पाकिस्तान में ऐसे इलाके हैं जहां सिर्फ और सिर्फ दस दिन बारिश होती है पूरा साल, टेन डेज एन्युअली। अरे भाई बहुत कम है यार ये दस दिन पूरे साल में बारिश होने का मतलब है ऑलमोस्ट हो ही नहीं रही है, ठीक है। तो ऐसे इलाकों में irrigation इंपॉर्टेंट बन जाती है, ठीक हो गई बात। तो this is how, uh, this is why irrigation is important. Now the next thing that we are going to talk about is the methods of irrigation. Irrigation का मतलब होता है, अ, खेत तक पानी पहुंचाना, लेकिन किस तरह पहुंचाया जाता है इसको समझने की कोशिश करें। There are two main methods of irrigation, ठीक है। कितने मेन मेथड्स हैं? दो मेन मेथड्स हैं। पहला is traditional method, ठीक है, वर्सेस जो दूसरा है, दूसरा is modern method, ठीक है।
ये बहुत इजी है, हम इनकी निटिग्रिटीज में जाएंगे अभी, सही है ना। अ, हर मेथड को डिटेल से पढ़ाऊंगा, इतने डिटेल से मेथड्स के ऊपर इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं होती है। So let's talk about the traditional methods, ठीक है। ट्रेडिशनल मेथड्स में basically these are old methods. ये कौन से मेथड्स हैं? दीज आर ओल्ड मेथड्स, ठीक है, यानी कि these are also called conventional methods, पुराने मेथड्स हैं, ठीक है, बाबा आदम के जमाने के। और मॉडर्न मेथड्स क्या है? As the name suggest they are new methods, ठीक है, लेटेस्ट मेथड्स, रिसेंट मेथड्स, ठीक है ना। सो, हम अपनी कहानी स्टार्ट करेंगे आज की, and probably I don't think we will be able to move on to modern methods, क्योंकि ट्रेडिशनल भी पांच हैं, वो हम स्टडी कर रहे होंगे, सही है ना। तो let's jump to the traditional methods, and before I jump to the traditional methods, यहाँ तक अगर आपके जहन शरीफ में कोई सवाल है, खोपड़ी शरीफ में कोई खारिश हो रही है तो बता दें और पूछ लें, अदरवाइज।